राधे राधे दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ धनतेरस पर इन 6 अशुभ चीजों को खरीदेंगे तो दुर्भाग्य को ला बैठेंगे घर। मेहनत करने के बाद भी कोसों दूर भागेगी कामयाबी। साथ ही जानेंगे किन चीजों को घर पर लाने से आएगी घर पर बरकत और खुशहाली। इस साल धनतेरस 29 अक्टूबर को है। हिंदू पंचांग के अनुसार धनतेरस का त्योहार कार्तिक मास की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। धनतेरस का मतलब होता है धन और समृद्धि। धन का अर्थ है संपत्ति और तेरस का अर्थ है 13वीं तिथि। पौराणिक मान्यता है कि धनतेरस पर खरीदारी करने से घर में सुख समृद्धि का वास होता है। इस दिन खरीदारी करने से धन और समृद्धि बढ़ती है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी भी हैं जिन्हें धनतेरस पर खरीदना अशुभ माना जाता है। आइए जानते हैं कौन सी है वो चीजें। नंबर 1, धनतेरस पर लोहा ना खरीदे। धनतेरस पर लोहा खरीदने से परहेज करना चाहिए। लोहे का संबंध शनि और राहु से होता है, इसलिए धनतेरस पर लोहा खरीदने से आपको परहेज करना चाहिए। धनतेरस पर लोहा खरीदकर घर लाने से घर की सुख शांति भंग होती है। नंबर 2, धनतेरस पर कांच के बर्तन ना खरीदें। कई लोग धनतेरस पर कांच का सजावट का सामान या बर्तन खरीद ले आते हैं। इसके अलावा गुलदस्ता भी खरीद लेते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र और ज्योतिषी शास्त्र के अनुसार धनतेरस पर कांच खरीदने से रिश्तों में दरार आती है, साथ ही परिवार के बीच मनमुटाव भी बढ़ता है। नंबर 3, धनतेरस पर न खरीदे उपयोग की वस्तुएं। कई लोग धनतेरस पर अपनी इस्तेमाल की गई चीजें बेच देते हैं, जैसे सोफा, फ्रिज, अलमारी या टेबल या कोई अन्य उपयोगी में न आने वाली चीजों को बेच देते हैं। लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको धनतेरस पर पुरानी चीजें नहीं खरीदनी चाहिए। धनतेरस पर पुरानी चीजें खरीदने से ग्रह क्लेश बढ़ता है। नंबर 4, धनतेरस पर न खरीदे धारदार सामान। धनतेरस पर धारदार सामान खरीदने से आपको परहेज करना चाहिए। धनतेरस पर धारदार सामान जैसे चाकू, कैंची आदि खरीदने पर घर में किसी अनहोनी की आशंका बढ़ जाती है। साथ ही इससे घर परिवार के सदस्यों के बीच मतभेद भी बढ़ने लगते हैं। नंबर 5, धनतेरस पर न खरीदे प्लास्टिक की चीजें। धनतेरस पर आपको प्लास्टिक की चीजें भी नहीं खरीदनी चाहिए, विशेषकर प्लास्टिक के बर्तन या सजावटी सामान धनतेरस पर खरीदने से परहेज करना चाहिए। धनतेरस पर प्लास्टिक खरीदने से जीवन में धन धान्य की कमी हो जाती है। नंबर 6, धनतेरस पर न खरीदे काली साड़ी। धनतेरस पर काले रंग की चीजें खरीदने से भी बचना चाहिए। काले रंग पर शनिदेव का वास होता है, इसलिए धनतेरस पर काले रंग की चीजें घर पर नहीं लानी चाहिए। इससे जीवन पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, साथ ही जानेंगे धनतेरस पर इन 5 चीजों की खरीदारी होती है बेहद ही शुभ। नंबर 1, कुबेर यंत्र और महालक्ष्मी यंत्र। कहते हैं कि धनतेरस पर भगवान धन्वंतरी की कृपा पाने के लिए कुबेर यंत्र और महालक्ष्मी यंत्र खरीदना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से जीवन में सुख समृद्धि के साथ वैभव भी आता है। श्री यंत्र को घर में लाने या दुकान की तिजोरी में स्थापित करना चाहिए।
नंबर 2, लक्ष्मी गणेश की मूर्ति। धनतेरस पर लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति स्थापित करना काफी शुभ होता है। कहते हैं कि दिवाली के पहले धनतेरस पर लक्ष्मी गणेश की मूर्ति लाना बेहद ही शुभ होता है। नंबर 3, सोने चांदी के सिक्के खरीदना होता है शुभ। धनतेरस पर सोना या चांदी के सिक्के खरीदना शुभ होता है। इसके अलावा चांदी के बर्तन भी खरीदे जाते हैं। ज्योतिषाचार्यों के अनुसार धनतेरस के दिन खरीदे जाने वाले गहने, सिक्कों, बर्तनों को भी दिवाली के दिन गणेश लक्ष्मी पूजन के साथ पूजा करनी चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है। नंबर 4, धनिया के बीज। धनतेरस पर धनिये के बीज की खरीदारी भी करना काफी शुभ माना जाता है। कहते हैं कि धनिये के बीज का इस्तेमाल गणेश लक्ष्मी पूजन में करना चाहिए। साथ ही धनिये के बीज को तिजोरी में भी अवश्य रखना चाहिए। नंबर 5, झाड़ू खरीदे। धार्मिक मान्यता के अनुसार झाड़ू को माता लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। धनतेरस पर झाड़ू खरीदने से घर में सुख समृद्धि और धन में वृद्धि होती है। झाड़ू घर में पसरी दरिद्रता को दूर करती है और सकारात्मक ऊर्जा का संचार बढ़ाती है। साफ सफाई से धन की देवी लक्ष्मी आकर्षित होकर वहां वास करती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी, कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।